Hello friends, welcome back to my channel. तो दोस्तों स्वागत है आप सबका मेरे चैनल पे, जहां हम बातें करते हैं फैशन, ब्यूटी, लाइफस्टाइल, पूजा पाठ से जुड़े हुए ऑल इन टॉपिक पर, और मैं आपके साथ शेयर करती हूं अपनी लाइफ का एक्सपीरियंस। तो फ्रेंड्स जय श्री कृष्णा, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और ज़रा लाइट जला दें इस कमरे की। तो फ्रेंड चलिए हम करते हैं अपना वीडियो शुरू। कमरे में लाइट नहीं चल रही थी, मुझे थोड़ा अंधेरा सा महसूस हो रहा था, तो मुझे लगा जी अब सही है। तो चलिए हम शुरू करते हैं कि गौ अष्टमी का पूजन क्या है, क्या पूजन के विधान है, कैसे पूजा करनी है, क्या शुभ मुहूर्त है, गौ अष्टमी कब से शुरू हो रही है, कब समाप्त हो रही है। जैसे कि मैं अपने हर वीडियो में लगभग आपको जानकारी देती हूँ कि मुहूर्त से ज़्यादा ज़रूरी ये होता है कि जो तिथि में हमें पूजा करनी है वो कब से शुरू हो रही है, कब से समाप्त है। तो चलिए फ्रेंड्स, इस बार गौ अष्टमी जो है वो चार नवंबर को पड़ेगी 2019 में। तो आज ये वीडियो आएगी तो जो है वो परसों जो है वो गौ अष्टमी रहेगी। गौ अष्टमी शुरू कब से हो रही है, कब समाप्त हो रही है? तो जो गौ अष्टमी की तिथि है वो प्रातः दो बजकर छप्पन मिनट पर चार नवंबर को शुरू हो जाएगी और गौ अष्टमी अंत जो तिथि है वो प्रातः चार बज के सत्तावन मिनट से शुरू हो, हो समाप्त हो जाएगी। मैं कंफ्यूजन हो गई, सॉरी, मैं फिर से बोल देती हूँ आपको। गौ अष्टमी तिथि प्रारंभ जो है वो दो बज के छप्पन मिनट चार नवंबर और गौ अष्टमी तिथि अंत प्रातः चार बज के सत्तावन मिनट पाँच नवंबर को। तो ये पाँच नवंबर को जो है वो समाप्त हो जाएगी सुबह में चार बज के सत्तावन मिनट पर प्रातः। चलिए अब हम करते हैं पूजा का विधान शुरू कि कैसे पूजा का विधान है, क्या करना चाहिए, क्या क्या सामग्री होनी चाहिए। तो देखिए आप कैसे पूजा करते हैं। पहले तो पूजा गौ माता की की जाती है, तो आप देख लीजिएगा आपको गौ माता कहीं भी मिल जाएंगी, आपके घर के बाहर टहलती रहती हैं, चौराहे पे मिल जाती हैं, गौशाला में भी मिल जाती हैं। तो आप गौशाला चले जाएं। इस दिन कच्चा भोजन बनता है, कढ़ी, रोटी, सब्जी, चावल, कहीं कहीं पक्का भी बनता है। अब जहाँ पक्का बनता है मुझे नहीं पता, हमारे यहाँ कच्चा बनता है तो मैं कच्चा भोजन बनाती हूँ। इस दिन गौ माता को सजाया जाता है, गौ माता को नई घंटी धारण कराई जाती है जिसे दान रूपी कहते हैं। आप बाजार से जाइए, लाल रंग की एक रस्सी खरीद लाइए, उसमें एक घंटी बांध के गौ माता को धारण कराइए। उन्हें पाजेब धारण करा सकते हैं। उनकी सींग जो है उन्हें चांदी से मड़वाया जाता है कहीं कहीं, तो अगर आपकी क्षमता है तो आप चांदी से मड़वा भी सकते हैं, अगर क्षमता है तो। नहीं क्षमता है तो आप पीतल की, लोहे की जो भी घंटी आती है सौ पचास रुपये में आ जाती है, दस बीस रुपये की रस्सी आ जाती है, आप वो भी उनके पैरों में जो है गले में डाल सकते हैं। पैरों में जब कुछ नहीं तो दो दो घुंघरू भी डाल सकते हैं। गौ माता को इस दिन सजाया जाता है। कुछ महिलाएं और बच्चियां जो है वो थाली में हल्दी, कहीं कहीं आलता जो मावर रहता है वो, कहीं कहीं कुमकुम रह के ऐसे हाथ दोनों रख के गौ माता के पूरे उस पर शरीर पर छापते हैं। कहीं कहीं ऐसा गोल दिया लेते हैं, हमारे यहाँ गोल दिए का चलन है, गोल दिया रहते हैं और उसे हल्दी में लेके गौ माता को ऐसे जगह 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 गोल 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 सजा दिया, उनको पूरे में रंग दिया जाता है, बहुत ही सुंदर लगते हैं। कहीं कहीं बच्चियाँ मेहंदी से भी रंगती हैं।
इन्हीं तीनों चीज़ों से रंगा जाता है, अलते से, मेहंदी से, कुमकुम से, हल्दी से। तो लोग इन्हीं चीज़ों से रंगते हैं। आपके यहाँ किससे रंगते हैं आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा, क्योंकि क्षेत्र के हिसाब से पूजाएं बदल जाती हैं। गौ माता की विधिवत पूजा करिएगा, उन्हें कुमकुम चंदन लगाइएगा, उन्हें मिष्ठान खिलाइएगा। दूध के बने मिष्ठान गौ माता कम खाती हैं, तो मिष्ठान की जगह आप उन्हें फल खिलाइएगा, आप उन्हें केला खिला सकते हैं, सेब खिला सकते हैं। आजकल तो शरीफे सिंगाड़े आने लगे उबले हुए, आप वो भी उन्हें खिला सकते हैं। साथ ही साथ जो बच्चा रहता है उसे आप काले रंग का कपड़ा अवश्य ओढ़ाइएगा, बिल्कुल मत भूलिएगा, उसका भी विधिवत पूजन करिएगा। गौ माता की परिक्रमा अवश्य लगाइएगा, उनकी पांच परिक्रमा लगाई जाती हैं, तो उनके मुख से जो है परिक्रमा शुरू करिएगा और ऐसे जो है चार बार घूम लीजिएगा, पांच बार उनके मुख के सामने आके आप रुक जाइएगा, तो आपको पता लग जाएगा कि आपने पांच परिक्रमा कर ली। या आप चाहें तो उन्हें केला भी खिला सकते हैं, हर एक परिक्रमा में आप उन्हें केला खिला सकते हैं, लेकिन गौ माता इतना पेशेंस नहीं रखेंगी, बार बार पीछे घूमेंगी तो आपकी परिक्रमा नहीं हो पाएगी। तो उससे है कि आप खाली परिक्रमा लगाइएगा। तो ये तो था गौ माता का विधिवत पूजन। अब इतना विशेष क्या कर सकते हैं, अगर किसी भी प्रकार की कोई समस्या है आपको, धन की हानि जैसे हो रही है, देखिए फ्रेंड्स ये कोई टोटके नहीं है, ये उपाय हैं जो किए जाते हैं। धन की कोई समस्या आपको हो रही है, आप गौ माता को थोड़ा आगे चला दें, उनके पीछे पीछे दस बीस कदम तक आप चल सकते हैं। कहते हैं कि इससे जो है जीवन में सुख समृद्धि आती है। मैं धन की बात नहीं करती, ज़िंदगी में मैं आज तक मैंने कभी आपको कोई ऐसी चीज़ नहीं बताई कि ये उपाय करिए धन आ जाएगा, ये उपाय करिए पैसा आ जाएगा, ये उपाय करिए लक्ष्मी जाएगा। अगर ऐसा होता तो हम सब लोग कब के अमीर बन गए होते। तो ऐसा कुछ नहीं होता, जीवन में सुख शांति रहनी चाहिए, पैसा तो आता जाता रहता है, पैसे का कोई समय नहीं फ्रेंड्स, कभी भी आता रहता है, कभी भी जाता रहता है, वक्त बदलता रहता है जीवन में। लेकिन अगर सुख शांति है तो आप जान लीजिए कि आप बहुत खुश हैं, क्योंकि आज के जीवन में सुख शांति ही तो नहीं है व्यक्ति के पास। तो आप ऐसा करेंगे तो आपके जीवन में सुख शांति समृद्धि तीनों चीज़ों का जो है वो वास होगा। बछड़े महाराज का विधिवत पूजन करिएगा, उनके लिए भी एक घंटी खरीद लीजिएगा, एक काले रंग की रस्सी खरीद लीजिएगा, एक काले रंग का कपड़ा खरीद लीजिएगा और गौ माता के लिए भी आप कपड़ा ज़रूर लीजिएगा लाल रंग का। अब क्षमता ये करता है, देखिए अगर आप बड़ा कपड़ा नहीं ले सकते आप छोटा कपड़ा ले लीजिए, आप महंगा कपड़ा नहीं, आप ब्लाउज पीस का जो अस्तर वाला कपड़ा आता है आप थान में से उसे कटवा लीजिए, सौ रुपये में आ जाएगा। अगर क्षमता है तो आप कोई बढ़िया सी साड़ी उन्हें पहना सकते हैं, उड़ा सकते हैं। तो टोटल आपकी क्षमता पर निर्भर करता है। देखिए दान विशेष है हर पूजा में, अगर आप दान करते हैं तो आपकी पूजा पूर्णतः सफल होती है। ये हर पूजा में कहा जाता है कि बिना दान के पूजा अधूरी होती है। हर पूजा का एक दान होता है जो हमें निकालना होता है। इस दिन आप दान भी कर सकते हैं, कच्चे भोजन का दान आप गरीबों को दे सकते हैं। सर्दी का समय चल रहा है तो आप गरीबों में लाल रंग के या काले रंग के कंबल उड़ा सकते हैं। जैसे कि मैं दान करती हूँ, मैं आपको बताऊँ मैं क्या दान करती हूँ। मैं विशाल मॉल जाती हूँ, वहाँ पे हंड्रेड हंड्रेड रुपये वाले कंबल आते हैं, पतले से रहते हैं लेकिन अच्छे रहते हैं, बहुत ही अच्छे रहते हैं। मतलब आज गरीब बच्चा उसे डेली यूज़ में ओढ़ के घूम सकता है, तो हम लोग वो लाते हैं।
बीस पच्चीस ले लेते हैं, दो ढाई हज़ार में आते हैं, हम सब लोगों को दे देते हैं। तो सर्दी में जो है कपड़ों का वस्त्र का दान करना बहुत अच्छा रहता है। बहुत से ऐसे लोग हैं ना जो कि बहुत ही मुसीबत के मारे रहते हैं, कुकड़ते रहते हैं गर्मी सर्दी में यहाँ वहाँ, उनके पास कपड़े ही नहीं, तो आप उनकी मदद इस प्रकार कर सकते हैं। तो आप ये भी कर सकते हैं। गौ माता का विधिवत पूजन मैंने आपको बता दिया। अब बात करते हैं घर में अगर आपने गौ में गौ माता रख रखी हैं तो आप उनका भी पूजन विधिवत करिएगा। उनके लिए कड़े खरीद ले आइएगा बाजार से, जैसे हम लोग भगवान जी के कड़े खरीदते हैं वो मिलते हैं, आप उनके लिए चांदी के भी खरीद सकते हैं, सोने के भी खरीद सकते हैं, आर्टिफिशियल भी खरीद सकते हैं। टोटल आपकी क्षमता पर निर्भर करता है। आप उन्हें वो पहनाइएगा, कुमकुम चंदन लगाइएगा, उनके ऊपर भी एक छोटा सा कपड़ा डाल दीजिएगा क्योंकि सर्दी आ रही है, उन्हें भी सर्दी लगती है, और उनको भी भोग की थाली रख दीजिएगा। गौ माता को चारा अवश्य खिलाइएगा, भूलिएगा मत। आप दस बीस रुपए का बाजार से चारा ले सकते हैं, कहीं डला मिल जाता है, जैसे लगा रहता है काट लीजिए, जैसे भी आपकी क्षमता है आप ले लीजिए। गौ माता को चारा अवश्य खिलाइएगा, दूध उनको नहीं पिलाइएगा, गौ माता दूध से बनी चीज़ें नहीं खाती हैं, तो इस चीज़ का आप विशेष ध्यान रखिएगा। विधिवत पूजन मैंने आपको जैसे उनका बता दिया, आप ये कर लीजिएगा। लाल कपड़ा ज़रूर लाइएगा, घंटी लाइएगा और लाल रस्सी लाइएगा, हो सके तो उनके पैरों में दो दो घुंघरू बांधिएगा, नहीं हो सकता है तो कोई बात नहीं, अगर क्षमता है तो उनके सींग भी चांदी से ज़रूर मड़वाइएगा, उससे वो बहुत ही सुंदर लगती हैं। गौ अष्टमी से जुड़ी हुई कथा भी है और कथा कुछ इस प्रकार है, मैं आपको थोड़ी सी बता देती हूँ, आप गूगल पर सर्च कर लीजिएगा, आ जाएगा कि एक बार कृष्ण जी जो है हमारे माँ यशोदा से हट करने लगे कि माँ अब मैं बड़ा हो गया हूँ, मैं भी गाय चराने के लिए जाऊँगा। माँ ने कहा नहीं बेटा अभी तुम बहुत छोटे हो और मेरा कान्हा भी बहुत छोटा है, अभी नहीं जा सकता। तो कहने लगे नहीं नहीं मैं बड़ा हो गया हूँ। जबकि कन्हैया जी कहते हैं उस समय पाँच वर्ष के थे, फिर भी ज़िद कर रहे थे अपनी माँ से। अब बाल हट के आके माँ झुक गई और उनको जाने के लिए कह दिया। माँ को उन्होंने माँ ने कन्हैया जी को वस्त्र पहनाए, जूते दिए, तो कन्हैया जी ने वस्त्र और जूते लेने से मना कर दिया। उन्होंने कहा माँ हमारी गौ माता बिना जूते चप्पल के आगे आगे जाएंगी तो मैं कैसे पहन सकता हूँ। तो इस टाइप की कई पौराणिक कथाएं हैं, आप सर्च करिएगा आपको मिल जाएंगी। कथा अवश्य सुनिएगा, कथा आप पूजन के बाद भी सुन सकते हैं। गौ माता के घी के दीपक से आरती ज़रूर उतारिएगा और उस दीपक को आप कहीं भी रख सकते हैं। अब ये पूजन आप देख लें, आपके घर में गौ माता आ जाती हैं, बहुत अच्छी बात है, नहीं आती आप गौशाला चले जाइएगा, वहाँ आप आराम से पूजा कर लेंगे। जो लोग लखनऊ में हैं, अगर वो लोग जानना चाहते हैं गौशाला कहाँ है, तो आप लोग जो है हजरतगंज से जो हम लोग सदर की तरफ आएंगे, कैंट की तरफ आएंगे, कैंट में बहुत बड़ी गौशाला है, वहाँ इतनी सारी गायें हैं, घोड़े हैं और भैंस है, बछड़े इतने ज़्यादा हैं कि आप लोग सोच नहीं सकते। तो अगर जो लोग लखनऊ में रह के करना चाहते हैं तो वहाँ कर सकते हैं, मैं वहीं करने जाती हूँ। तो मैं कब जाती हूँ ये नहीं बता पाऊँगी, आप लोग चाहें तो वहाँ जाके कर सकते हैं। वो भैया बिल्कुल मना नहीं करते, एक रुपया नहीं लेते और ख़ुद आके खड़े हो जाते हैं, गाय माता ले आते हैं, आपका पूजन भी करवा देते हैं। तो आप लोग चाहें तो वहाँ कर सकते हैं। और अगर हो सके तो जैसे गली में कोई गाय आ जाती है तो उसे विधिवत स्नान ज़रूर कराइएगा। जब आप पूजा करने जाएँ तब भी उन्हें लोटे में थोड़ा सा जल लेके छिड़क दीजिएगा।
आप गली में अगर कोई माता आ जाती हैं, आप विधिवत पूजन नहीं कर पाते हैं किसी कारणवश, अगर मान लीजिए जैसे कि महिलाएं हैं, तमाम समस्याएं हो जाती हैं, तो आप उन्हें स्नान करवा सकती हैं। बाल्टी पानी में भर के उन्हें अच्छे से स्नान करा दीजिएगा। पूजा जो है हमारे भाई बंधु कर लेंगे, पीरियड में पूजा नहीं की जाती है, तो इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। तो जो है चार तारीख को गौ अष्टमी, अच्छे से सब लोग गौ अष्टमी मनाइएगा, कच्चा भोजन जरूर बनाइएगा, कढ़ी चावल सब्जी ये सब लोग खाइएगा। और आप इस दिन चाहें तो दाल चावल कढ़ी का दान भी कर सकते हैं, पक्का अगर नहीं है तो आप कच्चा भोजन भी दान कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय Shri Krishna, Radhe Radhe, bye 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 bye.